गर्मियों में अगर ठंडी ठंडी lassi मिल जाए तो क्या बात है। तो आज हम बनाएंगे तीन तरह की lassi. हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं ज्योति, jyotikipakshala में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक जार लेंगे और जार में डालेंगे हम ये एक कप दही। तो मैंने ना ये पैकेट वाला दही लिया, इसलिए पानी नहीं डाला है। तो गाढ़ा पतला आपको जैसा पसंद हो आप कर सकते हैं। और इसमें डालेंगे हम दो चम्मच चीनी। तो चीनी भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, थोड़ा कम या ज़्यादा। साथ में डालेंगे दो आइस क्यूब को क्रश करके और इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो लगातार नहीं करेंगे, रोक रोक करके करेंगे एक से दो बार। तो ये देखिए बहुत ही एकदम इजी तरीके से तैयार है lassi, सिंपल सी lassi. इसे थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। तो ये देखिए, तो अब चलिए बना लेते हैं दूसरे फ्लेवर की। तो ये मैं बनाना फ्लेवर की बना रही हूँ, बनाना lassi. तो सबसे पहले एक बनाना लेंगे, केला लेंगे और इसे काट लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में। और फिर साथ में इसमें हम डाल देंगे एक कप दही और दो चम्मच चीनी। और फिर ये दो आइस क्यूब को क्रश करके और इसे भी ब्लेंड कर लेंगे। तो ये देखिए banana lassi भी तैयार है। तो हम ये छोटा सा बनाना का पीस लगा देंगे ताकि देखने में सुंदर लगे। और थोड़ा सा ऊपर से डालेंगे हम ड्राई फ्रूट्स। तो ये banana lassi भी तैयार है। तो अब हम बना लेते हैं रोज़ फ्लेवर का lassi. तो एक कप दही, साथ में हम डालेंगे दो चम्मच चीनी और फिर एक चम्मच ये रोज़ सीरम।
तो बस अब हम डाल देंगे थोड़ा सा दो आइस क्यूब को क्रश करके और इसे भी ब्लेंड कर लेंगे। तो ये हमारा रोज़ फ्लेवर का भी lassi तैयार है। तो अब हम इस पर थोड़ा सा डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स और फिर थोड़ा सा गुलाब की पंखुड़ी। तो ये तैयार है रोज़ फ्लेवर का भी lassi. फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट भी करिए, अच्छा लगता है कमेंट पढ़ना। और आप भी बनाइए, आपके बच्चे, फैमिली सभी को बहुत पसंद आएंगे और बहुत ही इजी है बनाना। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, जय राम जी की।